हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप अपने जो है फेसबुक का जो पासवर्ड होता है अगर आप भूल गए हो तो आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं बहुत आसान तरीके से आप उसे कैसे आप पता कर सकते हो। आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए हम आपको बताते हैं कैसे आपको क्या प्रोसेस करना होता है अगर आप फेसबुक का पासवर्ड आप पता करना चाहते हो। तो बहुत से लोग आपको बताते होंगे आपके पासवर्ड चेंज करने का, नहीं तो आप डायरेक्टली आप जब पासवर्ड चेंज करने का आप सोचते हो तो आप डायरेक्टली आप प्रोफाइल वाले ऑप्शन में जाते हो और आप जब सेटिंग एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन में क्लिक करते हो और आप जब दोबारा सेटिंग वाले ऑप्शन में जब आप जाते हो और जब आप नीचे आते हो सिक्योरिटी एंड लॉगिन वाले में और यहाँ पर जब आप पासवर्ड यहाँ पर दे सकते हैं चेंज पासवर्ड वाले ऑप्शन में जाते हो, लेकिन आप जब यहाँ से आप पासवर्ड चेंज करने जाते हो लेकिन आपको माँगता है जो करंट पासवर्ड, तो आपका जो करंट पासवर्ड मालूम ही नहीं होगा तो कैसे आप जो पासवर्ड को आप पता करोगे। तो इसके लिए आपको डायरेक्टली कुछ नहीं करना होगा, आपको डायरेक्टली यहाँ से कट कर देना होगा। जैसे आप देख सकते हैं आपको कट कर देना होगा। अब इसके बाद आपको करना क्या होगा, आपने क्रोम ब्राउजर को आपको डायरेक्टली आप दे सकते हैं आपको ओपन कर लेना होगा। जैसे आप देख सकते हैं आपको अपने क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद आप में कुछ इस तरह का ऑप्शन आप में देखने को आ जाएगा, जैसे आप देख भी सकते हो। अब आपको करना क्या होगा, आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर थ्री डॉट का ऑप्शन आप में देखने को आएगा, तो आपको इस थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे आपको डायरेक्टली क्लिक करना होगा। अब इसके बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन देखने को आ जाएगा, जैसे आप देख भी सकते हो। तो आपको इस वाले ऑप्शन में आपको डायरेक्टली क्लिक करना होगा और आप देख सकते हैं आप में कुछ इस तरह का ऑप्शन देखने को आएगा, जैसे आप देख भी सकते हो। इसके बाद आपको डायरेक्टली करना क्या होगा, आपको यहाँ पर पासवर्ड वाले ऑप्शन में जब क्लिक करोगे इसके बाद आपके जितने भी आप में फेसबुक में आप अकाउंट आप बनाए होंगे, जैसे आप देख सकते हैं सबका पासवर्ड आपको यहाँ पर देख सकते हैं आपको देखने को आ जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं हम इसका जो है अपने जो फेसबुक का इस फेसबुक अकाउंट का जो हम पासवर्ड पता करना चाहते हैं तो उसको हम डायरेक्टली यहाँ पर ओपन कर देते हैं। अब आपको यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा फेसबुक का पासवर्ड है यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं दिख रहा है, जैसे आप देख भी सकते हो। अब इसे आपको देखने के लिए आप देख सकते हैं कॉपी भी कर सकते हो, नहीं तो आपको यहाँ पर आई का ऑप्शन दिख रहा है, जैसे आप देख सकते हैं इस वाले ऑप्शन में जब डायरेक्टली आप क्लिक करोगे और आपके मोबाइल में जो का पासवर्ड जैसे आप देख सकते हैं आप इसे डालोगे और आप देख सकते हैं जो भी हमारा फेसबुक का जो पासवर्ड है जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर दिख रहा है, जैसे आप देख सकते हैं आप इसे कॉपी भी कर सकते हो अगर आपको कहीं अपना अकाउंट को आप डायरेक्टली लॉगिन करना चाहते हो। जैसे आप देख सकते हैं हमारे फेसबुक का ही पासवर्ड है। अगर आप चाहते हो कि जो हमारा पासवर्ड नहीं मिल रहा तो आप डायरेक्टली जितना भी अकाउंट आप बनाए होंगे अपने फेसबुक है यहाँ पर सब आपके यहाँ पर देख सकते हैं पासवर्ड आपको देखने को आएंगे। अब करोगे क्या, आपके अपने पासवर्ड जैसे मान लीजिए हमारा फेसबुक का यही पासवर्ड जैसे आप देख सकते हैं यही पासवर्ड है, इसे आप डायरेक्टली आप कॉपी भी कर सकते हो।
इसके बाद आप डायरेक्टली करोगे क्या, आपके अपने सेम वही प्रोसेस करोगे जो जहाँ पे आप आए थे। डायरेक्टली आप फेसबुक चाहते हो कि ये पासवर्ड हम चेंज करके, तो आप डायरेक्टली जो अभी करंट पासवर्ड है यहाँ पर आप डाल के और आप न्यू पासवर्ड बना सकते हो। अगर आप चाहते हो कि जो हमारा Facebook password नहीं हमें पता हो गया, तो आप डायरेक्टली जो अभी आपने देखा, ये जो पासवर्ड आपने अभी देखा, जैसे हमने आपको दिखाया जो लिखा था अभी, उस वाले पासवर्ड को आप डायरेक्टली याद कर लोगे तो वही आपका फेसबुक का पासवर्ड हो जाएगा। आप कहीं लॉगिन करोगे, आप डायरेक्टली आपका फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड हो जाए। अगर आप कहीं लॉगिन करना चाहते हो अपने फेसबुक अकाउंट को, तो आप डायरेक्टली नंबर को डाल के और अपने फेसबुक का जो पासवर्ड है उसे आप डालोगे, आपका अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। तो ऐसे आप जो फेसबुक अकाउंट का जो आप डायरेक्टली पासवर्ड आप पता कर सकते हो। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।